नमस्कार, मैं हूँ कपिल और आप देख रहे हैं NEXT9NEWS। स्वागत है आपका इस खास प्रोग्राम में जिसका नाम है सियासी संग्राम। अगर यूपी की बात करी जाए तो यहाँ पर बहुत सारे ऐसे छोटे-छोटे क्षेत्रीय दल हैं जो कहीं ना कहीं बड़े-बड़े दलों पर भारी पड़ सकते हैं। इसी में एक नाम है ओपी राजभर का। राजभर की अगर बात करी जाए तो 2017 में वो बीजेपी के साथ गए थे, सरकार यहां पर बीजेपी की बन चुकी थी, बड़ा पद भी दिया गया, लेकिन आखिर ऐसी कौन सी मजबूरी थी या फिर कौन सी ऐसी मांग थी जिसके चलते राजभर जो बीजेपी पार्टी है यानी कि योगी सरकार है उससे अलग होते हुए नजर आए। साल 2022 में वो अखिलेश यादव के साथ जाने का फैसला करते हैं, लेकिन जब चुनाव होते हैं उन्हें उतनी ज्यादा सीटें हासिल नहीं होती। दोनों की मैं बात कर रहा हूं, अखिलेश यादव की भी उम्मीद के हिसाब से उन्हें सीटें नहीं मिलती और राजभर की अगर बात करी जाए तो शायद उन्हें भी उतनी सीटें नहीं मिली जितनी की वो उम्मीद जता रहे थे। अब जिस तरीके से चुनाव पास आ रहे हैं, राजभर जो है वो ना सिर्फ बीजेपी के साथ जाने के लिए कोशिश कर रहे हैं, तमाम तरह की बातें सामने आती हैं, ब्रजेश पाठक भी इसको लेकर बड़ा बयान देते हैं, और मायावती की अगर बात करी जाए तो उनकी तरफ से कोई प्रतिक्रिया भले ही ना आई हो, लेकिन राजभर मायावती की तारीफ करते हैं, बसपा की तारीफ करते हैं। और बड़ा सवाल अब यह खड़ा होता है कि क्या राजभर मायावती के साथ जाते हुए नजर आएंगे, क्योंकि 2024 का लोकसभा चुनाव जो है वो यूपी में एक जो कह लीजिए कि आखिरी चुनाव होगा, क्योंकि इसके बाद जब राज्य के चुनाव होंगे उसमें काफी समय है और उससे पहले यानी कि लोकसभा चुनाव से पहले नगर निकाय का एक बड़ा चुनाव होगा। तो अगर ये मानकर चले कि मायावती के साथ अगर राजभर जाते हैं तो जो समीकरण है, जातिगत समीकरण है, वो बड़ा बनता हुआ नजर आएगा। और इन्हीं तमाम सवालों के साथ जो है वो हम कशिश से जानने की कोशिश करेंगे कि यूपी की राजनीति में क्या बड़ा बदलाव हमें देखने को मिल सकता है, क्योंकि मायावती काफी सालों से राजनीति में एक्टिव भले ही हैं, लेकिन उन्हें उस तरह का समर्थन नहीं मिल रहा जिस तरह का समर्थन उन्हें लगभग 10 से 15 साल पहले मिला करता था। तो पहला सवाल यही रहेगा कि मायावती राजनीति से लगभग बाहर होती जा रही हैं और ऐसे में जब राजभर ये कह रहे हैं कि बसपा पार्टी बहुत अच्छी है और तमाम तरह के जो की जो बातें हैं वो कर रहे हैं, तो क्या इन दोनों का गठबंधन अखिलेश के लिए बड़ा सरदर्द साबित हो सकता है?
बिल्कुल माना जाएगा, क्योंकि आप ये देखिए कि ओपी राजभर का कहना है कि यहाँ पर पिछड़े, दलित और बाकी समाज इनको बिल्कुल भी यहाँ इंपॉर्टेंस नहीं देती है पार्टी, यानी कि समाजवादी पार्टी उन्हें कहीं ना कहीं यहाँ पर बीजेपी पार्टी इंपॉर्टेंस देती है, लेकिन उनको भी पूरी तरीके से नहीं यहाँ पर पूछा जाता है। बात आपने की मायावती की, तो मायावती भी उन्हीं सारे समुदाय को यहाँ पर इकट्ठा करने की कोशिश कर रही है। दोनों ही गुट चाहते हैं कि यहाँ पर युवाओं को आगे बढ़ाया जाए, तो सोच काफी हद तक मिलती है। जातिगत जनगणना की आपने बात की तो दोनों ने कहा यहाँ पर कि पता चलना चाहिए कि कौन सी जाति में कितने लोग हैं और यहाँ पर कितने लोगों को सुविधाएं मिल रही है, कितने को नहीं मिल रही है, तो नॉर्मल सी बात है। यहाँ पर ओपी राजभर ने कुछ समय पहले खुलासा भी किया था कि यहाँ पर अगर देखा जाए तो मेरी और मायावती की फोन पे बातचीत भी हुई है काफी बार, इस बात का जब खुलासा हुआ तो कहीं ना कहीं अखिलेश को जरूर इस बात का झटका लगा होगा, क्योंकि अखिलेश के पीठ पीछे चीज चल रही थी। जब उनका मायावती के साथ यानी मायावती की पार्टी बसपा के साथ गठबंधन था और जब यहाँ पर सुभाषपा के साथ गठबंधन था। अब देखा जाए, आपने सवाल किया कि अखिलेश यादव को कितना बड़ा झटका यहाँ पर लगेगा, तो नॉर्मल सी बात है यहाँ पर कि अखिलेश यादव की भी नजर यूपी में उन्हीं समुदायों पर है जिन समुदायों पर इन लोगों की है। अगर वो ये दोनों साथ में मिलते हैं तो उसका जो वोट बैंक है वो ज्यादा इनकी तरफ आएगा, ना कि अखिलेश की तरफ जाएगा, क्योंकि अखिलेश के पास भी सिर्फ शिवपाल है। शिवपाल भी कितनी ही मेहनत करेंगे, क्या ही कुछ कर लेंगे जब यहाँ पर छोटे छोटे दल एक साथ एक साथ मिलते नजर आएंगे। अभी सुबह ही खबर सामने आती है जब उन्होंने अनाउंसमेंट कर दी थी कि 80 सीटों पर वो चुनाव लड़ेंगे। वो तो लड़ लेंगे, लेकिन 80 सीटों में वहां पर जो लोग रहते हैं वो आखिरकार किसका समर्थन करेंगे जब यहाँ पर दोनों पार्टी एक साथ मिलती नजर आएंगी, क्योंकि अखिलेश के पास गठबंधन में ना तो राजा भैया उनके साथ है, ना मायावती, ना यहाँ पर ओपी राजभर, ना यहाँ पर निषाद पार्टी है, कोई नहीं है उनके पास, सिर्फ अपना दल है यहाँ पर और यहाँ पर शिवपाल सिंह यादव है। तो अखिलेश यहाँ पर खाली बैठे हैं। अखिलेश के लिए यहाँ पर जो समय है वो मोदी सरकार के लिए अगर देखा जाए तो चुनौतीपूर्ण है, लेकिन अंदरूनी अगर उत्तर प्रदेश में देखा जाए तो उससे भी बड़ी चुनौती उनके लिए बाकी पार्टियां बनती नजर आ रही है।
बिल्कुल, बाकी पार्टियां जो है वो बड़ी चुनौती बनती हुई नजर आ रही हैं। लेकिन एक सवाल यहां पर यह भी खड़ा होता है कि हमने नगर निकाय चुनाव से पहले देखा था कि सरकार ने बोला कि ओबीसी आरक्षण के बिना जो है वो चुनाव नहीं लड़ा जाएगा। इसको लेकर जो लड़ाई है फिलहाल हाई कोर्ट में चल रही है, सुप्रीम कोर्ट में चल रही है। लेकिन यहां पर हम देखें तो जातिगत जनगणना को लेकर जो है वो लगातार विधानसभा में बवाल होता है और बाहर भी हम देख रहे हैं कि लगातार बवाल चल रहा है। अगर राजभर की बात करी जाए और मायावती की बात करी जाए तो दोनों ही इस तरह की जनगणना की मांग कर रहे हैं। क्या आपको लगता है कि ये मुद्दा ऐसा है, इससे ना सिर्फ योगी सरकार को फायदा होगा, अखिलेश को फायदा होगा, बल्कि जो दो दल है इनको सबसे ज्यादा फायदा होगा?
आ, इनको यहाँ पर इसलिए फ़ायदा हो सकता है क्योंकि ये लोग जाके बीच में बात कर सकते हैं जनता के बीच में जाकर कि मान लीजिए कि कोई भी यहाँ पर दलित समुदाय है तो यहाँ पर बता सकते हैं कि आप इतने लोग हैं, इतने लोगों में से इतनी महिलाओं को, इतने पुरुषों को ये सुविधाएं मिली है, इनको नहीं मिली है, इनको समाजवाद के समय पर नहीं मिली, इनको योगी आदित्यनाथ के समय पर नहीं मिली, तो ये उस तरीके से कहीं ना कहीं उस बात को बांटते हुए नजर आएंगे। तो ये फ़ायदा यहाँ पर हो सकता है। लेकिन जिस तरीके से हम लगातार विधानसभा में जब बजट सत्र चल रहा था उस दौरान हमने देखा कि कैसे योगी आदित्यनाथ चिल्ला रहे थे, कैसे अखिलेश यादव चिल्ला रहे थे। योगी आदित्यनाथ यहाँ पर पर्सनल भी हो गए थे शिव यहाँ पर अखिलेश के साथ उनके पिताजी के नाम पर, शिवपाल पे यहाँ पर उन्होंने व्यंग्य रूप में कहीं ना कहीं बेबसी वाली चीज दिखाई। तो यहाँ पर जो ये तरीका था वो सीएम पद के लिए एक शोभा नहीं देता योगी आदित्यनाथ को, जिसको लेकर कहीं ना कहीं जनता में इस बात का बवाल यहाँ पर देखने को मिला। देखा जाए तो जनता को अखिलेश का साथ मिला था, ना कि यहाँ को यहाँ पर योगी आदित्यनाथ को मिला। तो नॉर्मल सी बात है कि अभी जितने भी यहाँ पर पार्टी और जितने भी गुट है उत्तर प्रदेश में, सबकी नजर यहाँ पर बचे कुछ ऐसे समुदाय पर है, ऐसे लोगों पर है कि बस उन्हें अपनी साइड करना है, वोट चाहिए। नजर यहाँ पर सभी लोगों की मुस्लिम समुदाय पर भी है कि मुस्लिम्स को सिर्फ अपनी साइड करना है यहाँ पर। तभी तो यहाँ पर मोदी सरकार ने फैसला लिया है कि लोगों के घर घर जाएंगे, उनसे मुलाकातें करेंगे, बैठकर बातचीत करेंगे। तो ये बहुत बड़ी बात है उसी मुस्लिम समुदाय के लिए ही, जिस समुदाय को लेकर ये कहा जाता है कि मोदी सरकार तो चाहती है कि हिंदू राष्ट्र बने। तो आप देखिए कि कितना बड़ा कदम यहाँ पर मोदी और योगी सरकार मिलकर उठा मिलकर उठा रही है।
बिल्कुल, एक एक और सवाल जो है इसी सवाल से निकलता है कि राजभर की अगर बात करी जाए तो एक ऐसा नेता जो सरकार में आ, सरकार जो है वो तैयार हो जाती है मंत्री पद देने के लिए, हालांकि ऐसा बहुत ही कम समय पर होता है क्योंकि सीटें जो है वो बहुत ज्यादा खास नहीं जीत पाते हैं। अब अगर मायावती की बात करी जाए, मान लीजिए कि दोनों मिलकर जो है वो तमाम तरह की सीट जीत जाते हैं, लेकिन क्या ये भरोसा कर सकती है मायावती कि राजभर उनकी पार्टी में टिके रहेंगे या फिर जिस तरीके से सपा और आ, हमने देखा कि बीजेपी को छोड़ते हुए नजर आए, मायावती का भी साथ छोड़ देंगे वो?
आ, बिल्कुल ये बात हो सकती है। चौंकाने वाली बात और सोचने वाली बात है कि आ, आप पार्टी के साथ गठबंधन आपने किया, आप जीत भी गए और उसके बाद आपने पार्टी को छोड़ दिया। भाजपा के साथ भी यही किया, सपा के साथ भी किया, कि क्यों? इसका बात इस बात का जवाब अभी तक उन्होंने नहीं दिया। नॉर्मल सी बात है कि अगर वो बसपा के साथ भी गठबंधन करते हैं तो यहाँ पर जीत हासिल कर लेती है, अगर बसपा एक प्रतिशत माना जाए तो कहीं ना कहीं वो उसका साथ भी छोड़ते नजर आएंगे, लेकिन क्यों, इस सवाल का जवाब भी वो खुद से नहीं देंगे। लेकिन यहाँ पर आप देखिए कि अगर दोनों पार्टियां मिलकर जीत भी हासिल कर लेती है, जो शायद बहुत ज्यादा मुश्किल है यहाँ पर, लेकिन हाँ खुद सीटें यहाँ पर अपनी साइड करती नजर आएगी, फिर यहाँ पर दूसरी पार्टी चाहेगी कि वो उनके साथ गठबंधन करे, तो ये इससे कहीं ना कहीं आप ओपी राजभर और मायावती का जो औहदा है वो कहीं ना कहीं बढ़ता नजर आएगा। और एक समय पर जो मायावती की तूती बोला करती थी वो कहीं ना कहीं एक बार फिर से देखने को मिलेगी और राजभर को शायद थाली का बैंगन नहीं कहा जाएगा। अखिलेश ने सुबह ही एक बयान दिया था यहाँ पर, जब उनसे मीडिया कर्मियों ने पूछा कि आपको क्या लगता है कि राजभर किसका साथ देंगे, किस साइड जाएंगे, तो उन्होंने कहा कि इस सवाल का जवाब मैं नहीं दे सकता क्योंकि वो दल बदलू है और वो वही बताएंगे कि इस बार वो कहाँ पर बदलने वाले हैं।
बिल्कुल, तो राजभर की अगर बात करी जाए तो अखिलेश यादव के पास भी इसका कोई जवाब नहीं है, राजभर के पास तो कोई जवाब है ही नहीं क्योंकि वो लगातार दल बदल करते हुए नजर आते हैं और ये भी कहते हैं कि नेता जो है वो दो मुंहा सांप होते हैं, यानी कि उन्होंने खुले तौर पर खुले मन से कह दिया है कि मुझे जो सही लगेगा वो मैं करूंगा। लेकिन अगर मायावती और राजभर के गठबंधन की बात करी जाए, इसका सबसे बड़ा नुकसान अखिलेश यादव को होता हुआ नजर आ सकता है, क्योंकि योगी सरकार की अगर बात करी जाए तो हिंदुत्व के हिंदुत्व के वोट बैंक को लेकर जिस तरीके से चलती हुई नजर आ रही है, आने वाले वक्त में तमाम सर्वे भी बीजेपी की जीत को सुनिश्चित मानकर चल रहे हैं। आपका क्या कहना है, आपका क्या मानना है, क्या वाकई में अगर राजभर और मायावती साथ आते हैं तो इसका सबसे ज्यादा नुकसान किसे होगा और क्या ऐसा संभव हो पाएगा? कमेंट करके जरूर बताएगा। सियासी संग्राम में इतना ही, नमस्कार।